हेलो traders, I wish कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप tradingview का भरपूर फायदा उठा सकते हो। रीजन, हमारे चैनल पे केवल ऑटोमेशन कराई जाती है और ऑटोमेशन जो होती है वो दो चीजें से होती है। पहला है tradingview से, दूसरा है चार्टिंग वेबसाइट के थ्रू। आज की वीडियो में केवल मैं ये समझाऊंगा कि कैसे आप ऑटोमेशन ट्रेडिंग का फायदा उठा सकते हो tradingview के थ्रू और कितने इजीली आप अपने ऑर्डर्स को, लाइक अपनी strategy को यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हो। इंप्लीमेंट होने के बाद में आप मान लीजिए आपको मॉर्निंग में आपने सोचा कि मुझे कल एसबीआई में पॉजिटिव साइड ट्रेड करनी है एक पर्टिकुलर इंडिकेटर के ऊपर, तो अब होने क्या वाला है, आप मान लीजिए रात के समय 8 बजे 10 बजे फ्री होते हो, आपने strategy ली और उसके ऊपर एक अलर्ट क्रिएट किया और आप अपने सुबह सुबह ऑफिस चले जाते हो, आपको कोई लेना देना नहीं है आपके ट्रेडिंग अकाउंट से। अब होने क्या वाला है, जो strategy आपने रन की है वो strategy पे जैसे ही इंडिकेटर पे सिग्नल आएगा तो वो सिग्नल आपका सीधा जाएगा हमारे बोट पर और बोट के थ्रू जाएगा एपीआई के थ्रू आपके डीमेट अकाउंट में। तो ये सारी चीजें ना विद इन सेकंड होती है। विद इन सेकंड छोड़ो, मैं मिली सेकंड की बात करूंगा। रीजन, ये इतना फास्ट होता है कि आप लोग हाथों से मैनुअल ट्रेडिंग इतना फास्ट कभी कर भी नहीं पाओगे। आप खुद देख सकते हो, आप मेरी लाइव वीडियोस देख सकते हो जिसमें लाइव ऑर्डर execution बेसिकली किया गया है, वहां पे आप उसको प्रॉपरली चेक कर सकते हो कि स्पीड कितनी फास्ट होती है। तो सबसे पहली बात आती है tradingview को कैसे लिया जाता है। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से आप tradingview को इजीली परचेज कर सकते हो। हम लोग आपको ट्रायल एक्टिवेट करके प्रोवाइड करते हैं। मैं क्या करता हूं, सबसे पहले इसमें लॉग इन कर लेता हूं अपने ट्रायल को। आपको क्या करना है, tradingview dot com search करना है, यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे ईमेल पे क्लिक करना है और कैसे ये पूरा प्रोसेस करना है ना, ऊपर आई बटन में वीडियो है, पहले उसको देख लेना, या फिर जब भी आप पेमेंट कंप्लीट करते हो तो उसके साथ में हम लोग आपको एक वीडियो प्रोवाइड करते हैं, वो वीडियो देखकर आप इजीली लॉग इन कर सकते हो। तो मैं लॉग इन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने यहाँ पे कंप्लीट डिटेल फिल की और साइन इन पे क्लिक किया। करने के बाद मुझसे यूजर नेम पासवर्ड सेव करने के लिए पूछेगा, मैं इसको सेव कर देता हूँ और मैं अपनी आईडी को एक्टिवेट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे हमारा एक नया पेज ओपन हो जाता है। क्योंकि हमें प्रीमियम की ज़रूरत है तो हम यहाँ पे ट्राई फॉर 14 डेज पे क्लिक करेंगे और हमारे कार्ड यहाँ पे ऑलरेडी होते हैं, इसको किया और यहाँ पे स्टार्ट 14 डेज ट्रायल, तो विद इन मिनट आपकी आईडी एक्टिवेट हो जाती है। तो मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया, यहाँ पे हमारा चार्ट ओपन हो जाता है। अब ध्यान से समझो कि tradingview का यूज क्यों किया जाता है। tradingview एक ऑल ओवर वर्ल्ड कह सकते हो, चार्ट प्रोवाइड करने के लिए एक सर्विस है, ठीक है। हमारा जीरोधा, अपस्टॉक, फायर, सबके सब जो डाटा कलेक्ट करते हैं वो बेसिकली tradingview वेबसाइट के थ्रू कलेक्ट करते हैं, ये बात ध्यान रखो। और tradingview में सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज होती है जिसको हम बोलते हैं अलर्ट सेगमेंट। यहाँ पे आपका अलर्ट बन जाता है, प्लस आपके पास कोई strategy है ना, तो उस strategy को आप यहाँ पे पाइन एडिटर में डाल सकते हो। मान लीजिए वो कोड होते हैं, वो यहाँ पे आप डाल सकते हो और उसको रन कर सकते हो। तो ये सबसे बेस्ट चीज आती है, आप अपनी खुद की strategy बनवा भी सकते हो, बना भी सकते हो अगर इस आपको पाइन एडिटर आता है काम करना। प्लस आप यहाँ पे strategy को टेस्ट भी कर सकते हो। सबसे मेन फीचर यही यहाँ पे काउंट होते हैं। अब मैं यहाँ पे बेसिक सेटअप करके दिखा देता हूँ, वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है बट ध्यान रखो लंबी चीजें काफी प्रॉफिटेबल काउंट होती हैं।
सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ से जितने भी हैं इनको डिलीट कर देता हूँ यहाँ से मैं। एंड जैसे कि मेरे चैनल पे अगर आप हैं आपको पता होगा मैं निफ्टी फिफ्टी में ही काम करता हूँ, तो मैं यहाँ पे ऐड सिंबल पे क्लिक करूंगा। ऐड सिंबल पे क्लिक करके या तो मैं यहाँ से अपने सभी स्टॉक्स को ऐड कर सकता हूँ। मान लीजिए मैं एसबीआई के अंदर काम करना चाहता हूँ, एसबीआई एन सर्च किया, स्टॉक्स चाहता हूँ तो स्टॉक्स पे क्लिक करूंगा तो स्टॉक्स ऐड हो जाते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे बीएसई और एनएसई दोनों एक्सचेंज यहाँ पे प्रोवाइड होते हैं। प्लस अगर उसके फ्यूचर में काम करना है तो हम उसके फ्यूचर को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। कॉमन सी बात आती है, मान लीजिए मुझे इंडेक्स ऐड करना है, जैसे कि मैं निफ्टी के इंडेक्स पे काम करना चाहता हूँ तो मैंने निफ्टी सर्च किया तो निफ्टी के फ्यूचर्स तो यहाँ पे आ जाएंगे। हमें इंडेक्स करना है तो इंडेक्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमें इंडेक्स जो भी होंगे वो यहाँ पे शो होने स्टार्ट हो जाते हैं। ये लीजिए, इंडेक्स को हम यहाँ पे इजीली कर सकते हैं। हम बैंक निफ्टी के इंडेक्स को चाहते हैं तो उसको भी ऐड कर सकते हैं। प्लस डिफरेंट डिफरेंट इंडेक्स आपके सामने यहाँ पे दिखाए गए हैं। अब बात आती है अगर मैं चाहता हूँ कि निफ्टी फिफ्टी के सभी स्टॉक्स विद इन सेकेंड मेरे यहाँ पे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएं तो उसके लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पे मैं ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पे मैं क्रिएट न्यू वॉच लिस्ट पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे मैं क्रिएट न्यू वॉच लिस्ट करने के बाद में इसमें नाम डाल दूंगा निफ्टी फिफ्टी। एंड इसके बाद आप यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे थ्री डॉट्स पर यहाँ पे जाऊंगा और यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इंपोर्ट लिस्ट करूंगा। जब आप पेमेंट करते हो तो आपको हम एक, एक लिस्ट देते हैं, उस लिस्ट को यहाँ पे आप इंपोर्ट करके ला सकते हो। जैसे कि मैं जाता हूँ, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ एंड मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी स्टॉक्स जो हैं उसकी जो मेरे पास लिस्ट थी उसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ से मैं इसको ओपन पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो विद इन सेकेंड यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे सभी के सभी निफ्टी फिफ्टी प्रोडक्ट्स यहाँ पे ऐड हो जाते हैं। आप यहाँ पे निफ्टी फाइव हंड्रेड भी कर सकते हो, निफ्टी हंड्रेड भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर कोई भी मॉडिफिकेशन करनी है तो आप यहाँ से बहुत ही इजीली इसके अंदर कर सकते हो। तो ये तो हुआ राइट साइड का वर्क कि कैसे आपको करना है। अब बात करते हैं, इधर से स्टार्ट करते हैं लेफ्ट साइड से। अब देखो ये जो चीज है ना, यहाँ पे आप सिंबल सर्च कर सकते हो। अगर आप किसी भी कंपनी को सर्च करना चाहते हो, किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक में काम करना चाहते हो तो यहाँ से सर्च कर सकते हो। नेक्स्ट उसके आगे देखो तो यहाँ पे टाइमिंग सेगमेंट आता है। टाइमिंग सेगमेंट को कैसे आपको सेट करना है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि मैं यहाँ पे थ्री मिनट फाइव मिनट ज्यादा प्रेफर करता हूँ and fifteen minute plus one hour and one day. ठीक है, इन चीजों को मैंने सेट किया। अब एक और चीज ध्यान रखो, काफी लोग जो आते हैं ना हमारे पास वो कहते हैं भाई हमें छोटा टाइम फ्रेम खुद का मॉडिफाई करना है, फिफ्टीन मिनट की जगह टेन मिनट। तो आप नीचे की तरफ जाओगे ना यहाँ पे, तो आप यहाँ पे टेन क्या इलेवन जो भी चीज डालना चाहते हो डालोगे, यहाँ पे ऐड करोगे तो वो टेन मिनट का टाइम फ्रेम भी आपका यहाँ पे ऐड हो जाता है। ठीक है, ऊपर की तरफ आप देखोगे ये आपका ऐड हो गया। तो इस तरीके से आप टाइम सेटअप यहाँ पे कर सकते हो। थर्ड स्टेप यहाँ पे आता है राइट साइड में, लेफ्ट साइड में ही कैंडल्स की बात आती है। नॉर्मली हम कैंडल स्टिक पैटर्न को यूज करते हैं, बट जब हम किसी इंडिकेटर को यूज करते हैं तो बेटर रिजल्ट के लिए हम यहाँ पे हेकेनेसी कैंडल्स का यूज करते हैं। ठीक है, ये मैंने सिलेक्ट किया और ये हेकेनेसी यहाँ पे चूज की, तो इनमें एक अच्छा सा व्यू मिल जाता है। इनको जापानीज कैंडल भी बोला जाता है, जो कि काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल काउंट होती है एक पर्टिकुलर ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है यहाँ पे एफएक्स दिखाई दे रहा है आपको लिखा हुआ। एफएक्स का मतलब क्या होता है? एफएक्स का मतलब है इंडिकेटर और स्ट्रेटजी जो tradingview पे 1.5 lakh indicators plus fifty thousand plus strategy जो फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों ने यहाँ पे पोस्ट की हुई है ना, आप उन स्ट्रेटजीज पे वर्क करके देख सकते हो, उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हो। आपको बताना चाहता हूँ बहुत सारे लोग यहाँ पे मॉडिफिकेशन हुई हुई स्ट्रेटजीज के साथ में काम करते हैं और बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न कर पाते हैं, क्योंकि स्ट्रेटजी सभी काम करती हैं, हमें उस पर काम करना आना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट बात आ जाती है। उसके बाद बात करें, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ, मान लीजिए मैं मूविंग एवरेज को सर्च करता हूँ, तो मूविंग एवरेज मैंने यहाँ पे सर्च किया, सर्चिंग लिस्ट में वो आ जाएगा, ये आ गया। मैं इसको यहाँ पे ऐड टू फेवरेट कर लेता हूँ। मान लीजिए अब मुझे दूसरा हल मूविंग एवरेज भी चाहिए तो मैंने इसको ऐड टू फेवरेट कर लिया। अब आप जितनी भी स्क्रिप्ट के ऊपर फेवरेट करते जाओगे ना, वो आपके फेवरेट्स में आके यहाँ पे आपको शो होने लगेगा। ठीक, दूसरी बात आती है, आप यहाँ पे इनवाइट ओनली स्क्रिप्ट का एक ऑप्शन आता है। इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे ना आपको वो इंडिकेटर दिखाई दिए जाते हैं जो पेड इंडिकेटर होते हैं। मान लीजिए आपने हमसे कोई इंडिकेटर बाय किया, हमारी कोई स्ट्रेटेजी बाय की, तो वो आपको यहाँ पे इनवाइट ओनली स्क्रिप्ट के अंदर ही दिखाई देगी, जो इंडिकेटर्स यहाँ पे एक्टिवेट होंगे आपके लिए। ठीक है, जैसे कि अभी हमारे यहाँ पे दो इंडिकेटर एक्टिवेट हैं, लाइक ORB ब्रेकआउट या EMA ब्रेकआउट। ठीक है, सो इनको मैं चाहूँ तो यहाँ पे प्लॉट कर सकता हूँ, बिकॉज इनका हमको कस्टम इंडिकेटर्स का यहाँ पे एक्सेस प्रोवाइड किया गया है। एंड मान लीजिए मूविंग एवरेज लगाना चाहता हूँ तो मूविंग एवरेज पे क्लिक करूंगा, इजीली ये प्लॉट हो जाते हैं। चलिए उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट स्टेप, लाइक इसको मैं हटा देता हूँ अभी के लिए, आपको केवल मूविंग एवरेज दिखाता हूँ। मूविंग एवरेज में मान लीजिए मैंने कोई सेटअप तैयार किया है कि भाई मैं वन डे के टाइम फ्रेम पे करना चाहता हूँ या किसी पे भी करना चाहता हूँ, या 200 डेज में इसको नॉर्मल चूज कर लेता हूँ आपको दिखाने के लिए। अब बात आती है मैं कोई स्टॉक चूज करता हूँ। स्टॉक चूज करने पर आप देखोगे एक प्रॉब्लम सामने आती है कि यहाँ पे टाइमिंग इशू आ रहा है, आपका जो इंडियन टाइमिंग है वो उसको करेक्ट फॉलो नहीं कर पा रहा है। तो आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे नीचे की तरफ ये दिख रहा है ना टाइम जोन, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हम थोड़ा सा नीचे लाएंगे इसको। नीचे लाने के बाद में यहाँ पे आपको कोलकाता दिखाई देगा एंड हमको उसको चूज करना है और उस हिसाब से हमारा टाइम जो है वो बिल्कुल सेटअप हो जाएगा और बिल्कुल प्रॉपर हमारा इंडियन टाइम यहाँ पे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम दिखाई देगा। चलिए उसके बाद बात आती है नेक्स्ट, आप देखोगे यहाँ पे कुछ चीजें आती हैं, इनकी अभी आपको जरूरत नहीं है। बेसिकली ये बार रिप्ले जो होता है ये भी आप यहाँ पे कर सकते हो। बार रिप्ले में आप अपनी स्ट्रेटजी को बैक टेस्ट करके देख सकते हो। ठीक है, बैक टेस्ट करना बेसिकली ध्यान रखो, बार रिप्ले जो रन होता है ना वो नॉर्मल कैंडल्स पे होता है। काफी लोग इसको हेकेनेसी पे यूज करने की कोशिश करते हैं। किया कैसे जाता है, मान लीजिए मैंने बार रिप्ले पे क्लिक किया और मैंने यहाँ पे से स्टार्टिंग की कि यहाँ से बार रिप्ले हो, तो देखो क्या होने वाला है, पीछे तक की कैंडल सारी हट गई। अब आपको क्या करना है, केवल यहाँ पे प्ले के ऊपर क्लिक करना है, तो आपकी जो कैंडल्स है ना वो बननी चालू हो जाएंगी। इसकी आप स्पीड हाई कर सकते हो, तो उस हिसाब से वो कैंडल्स आपको दिखाई देंगी और आप इसमें समझ सकते हो कि कैसी कैंडल बनती है, कौन-कौन सी कैंडल फॉर्मेशन की जाती है। तो ये चीज भी आप यहाँ पे कर सकते हो, जो कि आप जीरोधा फायर्स के अंदर नहीं कर सकते हो। तो ये हुआ बार रिप्ले फीचर। मैं इसको दोबारा से अगेन हेकेनेसी यूज कर देता हूँ। चलिए अब जितनी भी चीजें हमने यहाँ पे की है ना, उसको हम कैसे सेव करेंगे। यहाँ पे जो क्लाउड सर्वर है ना, इसके अंदर हमें सेव करना होता है। मैंने इस पे क्लिक किया तो हमारा जितना भी हमने डाटा सेव किया है वो सब कुछ सेव हो गया है। चलिए ये चीज समझ में आई। उसके बाद आपको यहाँ पे एक बॉक्स दिखाई दे रहा होगा जिसका है सिलेक्ट लेआउट नाम। सिलेक्ट लेआउट का मतलब क्या होता है, लेआउट्स मतलब अगर आप हमारी tradingview आईडी यूज कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो, आपने एक बड़ा लाइक मॉनिटर है आपका जो कि बहुत बड़ा है, जिसके अंदर इजीली आप फोर टू एट चार्ट देख सकते हो, देन उसके लिए ये चीज यूज की जाती है। आप यहाँ पे लाइक फोर टू थ्री जितने भी विंडोज चाहते हो, लाइक मैं यहाँ पे थ्री वाला करके दिखाता हूँ तो कुछ ऐसा यहाँ पे आपको नजर आएगा। तो ये चीज ना आपके छोटे लैपटॉप में तो आपको मजा नहीं आएगा, बट दोस्तों जब आपका लैपटॉप बड़ा या फिर आप टीवी कनेक्ट करके काम कर रहे हो फोर्टी इंचेस फिफ्टी इंचेस का, सो वहां पे ये मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस के लिए ना इसका यूज किया जाता है tradingview का। तो ये भी चीज एक बहुत इंपॉर्टेंट आती है। अभी हम केवल एक लैपटॉप पे कर रहे हैं तो हम सिंगल विंडो पे इसको यूज करना चाहते हैं। चलिए उसके बाद बात करते हैं, यहाँ पे कुछ सेटिंग्स वगैरह हैं जिसको आप इजीली चार्ट की सेटिंग्स में चेंज कर सकते हो। I don't think कि इसको एक्सप्लेन करना बनता है। उसके बाद यहाँ पे फुल अगर हम इसको करना चाहते हैं फुल स्क्रीन मोड में तो इसको कर सकते हैं। प्लस काफी टाइम क्या होता है, हम स्क्रीनशॉट चाहते हैं। स्क्रीनशॉट के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हम फोटो खींचते हैं कि भाई देखो यहाँ पैटर्न चेंज हो रहा है, अभी यहाँ पे मूवमेंट आ सकती है, क्या आती है नहीं आती है, वो चीजें देखने के लिए ना आपको इसकी स्क्रीनशॉट की रिक्वायरमेंट पड़ती है। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जो ये कैमरा दिख रहा है ना, टेक ए स्क्रीनशॉट, आप इसके थ्रू यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हो और बहुत ही इजीली वो स्क्रीनशॉट्स की इमेज को आप किसी को शेयर भी कर सकते हो। आपने कभी-कभी देखा होगा मैं टेलीग्राम पे जो है फोटो शेयर करता हूँ, वो इसी तरह करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, बेसिकली मैंने यहाँ पे स्क्रीन ली, मैंने इसको कॉपी किया, कॉपी करके हमने क्या किया, टेलीग्राम पे जाके पेस्ट कर दिया। या तो ये चीज की जा सकती है, या मैं इसको सेव इमेज करके तुरंत वहां से टेलीग्राम पे शिफ्ट कर देता हूँ। तो इस तरीके से लोग जो है ना तुरंत with in second like photo Lee, with in second आपके साथ शेयर कर देते हैं। इस तरीके से वो लोग काम करते हैं। लाइक हम भी वैसे ही काम करते हैं, आप भी वैसे ही कर सकते हैं। चलिए उसके बाद बात आती है कि आपको यहाँ पे कुछ चीजें दिखाई देंगी नीचे की तरफ जब आप आएंगे। यहाँ पे क्या है, इसको ऑटो सेलेक्ट करेंगे तो क्या होगा, ये अपने आप ही अपने आप अपना मतलब जगह चेंज करता रहेगा। आप देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली अगर इसको चूज करेंगे तो अपने आप ही यहाँ पे आ जाएगा। आगे जाके आप यहाँ पे एडजस्टमेंट कर सकते हैं, जैसे आपको चार्ट टाइम देखना है, आप यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम को भी यहाँ पे देख सकते हो। प्लस एक अच्छी चीज मुझे यहाँ पे ये लगती है, जो tradingview पे बहुत अच्छा फीचर ऐड होता है, इसमें क्या है, आप पीछे की किसी पर्टिकुलर डेट पर जाकर ना वहां पे देख सकते हो कि क्या चीजें हुई थी। मान लीजिए मैं कहता हूं मुझे एक महीने पहले की पुरानी एक पर्टिकुलर दिन की चीज देखनी है, तो मैं क्या करूंगा, मुझे केवल यहाँ पे डेट चेंज करनी है। डेट चेंज करते ही मुझे यहाँ पे गो पे क्लिक करना है और वो विद इन सेकंड मुझे पीछे वहीं ले जाएगा जहां पे मैं जाना चाहता था। ठीक है, तो इस तरह करके हम उस पर्टिकुलर चार्ट पे जा सकते हैं, ना कि इस तरह ढूंढ ढूंढ कर कि कहाँ पे था क्या था। तो ये चीज आप इसके थ्रू यहाँ पे बहुत ईजिली कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट स्टेप की बात करते हैं। जैसा कि आपने यहाँ सभी पोर्शंस हैं वो मैंने ऊपर आपको अच्छे से समझा दिए हैं, I wish. उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे निफ्टी स्टॉक जैसे हैं, इसी तरह आप यहाँ पे different different watch list create कर सकते हैं। क्रिएट न्यू लिस्ट करके आप बहुत सारी वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हैं। मैं केवल निफ्टी फिफ्टी में काम करता हूँ, सो इस कारण मैंने यहाँ पे एक ही वॉच लिस्ट डाली है। ठीक है, उसके बाद बात करें, यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे काफी सारी चीजें हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट वॉल्यूम वगैरह वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिखा रखा है, उसको आप लगा लगा कर चेक कर सकते हो। प्लस हर स्टॉक की न्यूज, जो कोई न्यूज आई होती है, ये न्यूज कहाँ से कॉपी होती है ध्यान रखो, ये न्यूज जो होती है ना डिफरेंट डिफरेंट जो एरियाज होते हैं वहाँ से देखी जाती है कि क्या न्यूज़ चल रही है, इलेक्ट्रिक यूटिलिटीज क्रिएट करता है, एनटीपीसी करता क्या है। ये बेसिक चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इसके थ्रू ना यहाँ पे जो charts हैं इनके थ्रू इनके बारे में बहुत चीज़ें जान सकते हो कि अभी टेक्निकल्स के थ्रू इसमें क्या चीज़ दिखाई जा रही है। इसमें दिखाया जा रहा है कि बाय साइड पर ज़्यादा काम हो रहा है। रीज़न यह है कि टेक्निकल इंडिकेटर्स पे काम किया जा रहा है, समझ रहे हैं। दो तरह से ट्रेडिंग की जाती है दोस्तों। पहली होती है फंडामेंटल, जो कि आप कंपनी के फंडामेंटल्स को रीड करते हो कि भाई कितना मूवमेंट्स हैं, कितने कितने लोग हैं, क्या लोग काम करते हैं, इनका कौन क्या काम करता है। प्लस आप उनके टेक्निकल इंडिकेटर्स को देखते हो। इंडिकेटर्स में हम लोगों को कोई भी इंफॉर्मेशन लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, वो ऑटोमेटिकली आप समझ जाते हो जब टेक्निकल इंडिकेटर पे काम करते हो। मैं कहना चाहता हूं कि हर चीज में ना आपको ध्यान ये रखना है कि ये करता क्या है। प्लीज इसको जरूर रीड करें, क्योंकि मैंने भी इसको यहां से रीड कर करके ही कर करके ही सभी कंपनीज के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है। आप मुझे कमेंट करके क्या कोई मुझसे सामने से पूछे ना कि कौन सी कंपनी के बारे में क्या है, तो मैं इजीली निफ्टी हंड्रेड कंपनीज के बारे में इजीली जानता हूं कि वो कंपनी क्या करती है, कहाँ पे उसके प्लांट्स हैं, क्या क्या चीजें वो इंप्लीमेंट करती है, क्या चीजें क्रिएट करती हैं। तो ये चीजें ना आप लोग यहाँ से बहुत ईजिली समझ सकते हो, तो ये भी जरूरी हो जाता है। और हो सके तो वेबसाइट जाकर देखो, वेबसाइट कैसी है, क्या चीजें कर रही हैं, कंपनी के अंदर क्या प्रॉफिट चल रहे हैं, तो वो चीज आप यहाँ से इजीली जा सकते हो। चलिए, ये चीजें हुई यहाँ पर नॉर्मल चीजें जो बताने की थी। अब बात आती है असली गेम। असली गेम प्ले होता है, देखो यहाँ तक तो सब कुछ सही था, सबको समझ में आया। अब हमारा जो ऑटोमेशन का काम होता है ना, वो कैसे किया जाता है वो समझिए। हमें क्या करना पड़ता है, हम यहाँ, यहाँ पे अलर्ट क्रिएट करते हैं। पहली बात, अलर्ट किस पे क्रिएट करते हैं, हमारी कोई स्ट्रेटेजी या फिर कोई इंडिकेटर जो होता है। जैसे मान लीजिए मैंने 200 डेज मूविंग एवरेज है, मैं कहता हूं कि इसके ऊपर अगर जाता है तो मुझे बाय करके चलना है, इसके नीचे जाता है तो मुझे सेल करके चलना है। प्लस आप डिफरेंट डिफरेंट बहुत सारी चीजें यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। मतलब ये समझिए कि आपके माइंड में अगर कोई आइडिया आता है कि भाई देखो ऐसी कंडीशन बने तो मैं बाय करना चाहता हूँ, ऐसी कंडीशन बने तो सेल करना चाहता हूँ, तो यकीन मानो वो कोई ऐसी चीज नहीं है जो tradingview पे ना की जा सकती हो। तो ये है tradingview की खासियत। अब बात करते हैं, काफी सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पास ऑलरेडी एक tradingview अकाउंट होता है, बट वो चाहते हैं कि हमारे जो पिछले वाली tradingview थी ना, उसका पूरा का पूरा डाटा विद इन वन क्लिक मैं नए tradingview पे शिफ्ट करना चाहता हूँ। उसके लिए क्या करना पड़ता है, देखो मैंने एक नया यहाँ पे एक मेरा पुराना जो tradingview अकाउंट था ना, मैंने दूसरे उसमें लॉग इन किया हुआ था। अब देखो जैसे कि यहाँ पे कुछ इंडिकेटर्स ऑलरेडी लगे हुए हैं, जैसे कि मैं टेस्ट करके देखता रहता हूँ कि कौन से इंडिकेटर कैसे काम कर रहा है। मे बी किस्मत अच्छी हो और कोई फ्री ऑफ कॉस्ट इंडिकेटर हमारे दिमाग में बैठ जाए, तो कॉमन सी बात है अगर वो चीज़ बैठ गई ना दोस्तों, तो यकीन मानो बिलीव सिस्टम ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप किसी पे बिलीव ही नहीं करते हो तो आपको चाहे वो कुछ भी कर दे, कुछ नहीं होने वाला। बट अगर आप बिलीव करते हो ना कि हाँ भाई मुझे पैसे कमाने हैं और मैं कमा सकता हूँ, प्लस तब ना लोग सिंपल वीवैप लाइन पे काम करके पैसा कमा जाते हैं। आप इंडिकेटर की तो बात छोड़ ही दीजिए। उसके बाद बात करें इसको कैसे शिफ्ट करें। मान लीजिए मेरी tradingview आईडी है, मेरी पुरानी आईडी है जो कि एक्सपायर हो चुकी है, ठीक है, ये मेरी पुरानी tradingview आईडी है। मैं चाहता हूं कि जो मेरे इंडिकेटर्स लगे हैं ना सबके सब, ये विद इन वन क्लिक यहां से मेरे इस वाली नई tradingview आईडी जो मैंने अभी भी बनाकर आपके सामने दिखाई है उस पर आ जाए। तो इसके लिए मुझे करना क्या होगा, ध्यान से समझना। इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे जाऊंगा, यहाँ पे जाने के बाद में इसको शेयर ऑफ है ना, इसको मैं यहाँ से ऑन कर दूंगा। अब क्या है, मैं इसको यहां से कॉपी कर लूंगा जो ऊपर था।
नॉर्मली कॉपी करने के बाद अब मैं जाऊंगा अपनी नई वाली tradingview आईडी के ऊपर और अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इसको पेस्ट करूंगा। और पेस्ट करने के बाद में क्या होने वाला है, जो चीजें यहाँ पे निकल के आएंगी, लाइक मैं इसको लीव कर देता हूँ, जो भी चीजें लाइक वो इंडिकेटर जो भी चीजें हैं वो सारी कुछ मुझे यहाँ पे दिखाई देना स्टार्ट हो जानी चाहिए। तो ये सभी के सभी इंडिकेटर यहाँ पे आ चुके हैं। अब क्या है, अब बेसिकली आपको यहाँ पे इसको कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद में इसको सेव कर लेना है। यहाँ पे सेव किया तो सेव करने पर अब होगा क्या, ये जो है आपका लेआउट जो है ना, ये प्रॉपर लेआउट आपके इसमें सेव हो जाएगा। और सेव हो जाने के बाद में आप इजीली उस लेआउट को यहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं। जैसे कि आप देखो यहाँ पे पूरे के पूरे जो भी इंडिकेटर्स थे ना वो यहाँ पे आ चुके हैं। ठीक, आपकी आईडी दिखा देता हूँ, ये नई आईडी है जो कि अभी अभी हमने बनाई थी, ये प्रीमियम आईडी है। ठीक है, सो इस तरीके से आप पुराने इंडिकेटर्स को आप नए उस पर शिफ्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देखो लोड चार्ट चार्ट लेआउट, तो यहाँ पे आप देखोगे ना तो पुराने अगर आपके कोई चार्ट लेआउट है, जैसे ये वाला था ना पीछे भी हम कर रहे थे, तो वो भी यहाँ पे अवेलेबल है और नया भी अवेलेबल है। आप चाहो यहाँ पे मल्टीपल चार्ट लेआउट बना सकते हो। हर चार्ट लेआउट के अंदर आप 25 इंडिकेटर तक प्लॉट करके देख सकते हो। इंडिकेटर को प्लॉट करने का फायदा ये रहता है, आपको अगर कोई फ्री इंडिकेटर समझ में आ जाता है कि हाँ भाई ये किस लॉजिक पे काम कर रहा है, तो यकीन मानो बहुत ही अच्छा प्रॉफिट आप वहां से अर्न कर सकते हो। तो ये हुआ किस तरह से हम चार्ट को ट्रांसफर करते हैं। देखो ये इंडिकेटर बेसिकली आप खुद लगा लगा कर देख सकते हो। I don't think कि इसके अंदर कोई ऐसी चीजें हैं जो रॉकेट साइंस है, तो कॉमन सी बातें फ्री ऑफ कॉस्ट इंडिकेटर आपको मिल भी जाते हैं। उसके बाद बात करें नेक्स्ट स्टेप क्या चीजें आने वाली हैं कि हमें काम कैसे करना है। काम कैसे करना है का मतलब है ऑटोमेशन ट्रेडिंग कैसे सेटअप करनी है। ऑटोमेशन ट्रेडिंग करने के लिए सबसे पहला स्टेप ध्यान रखो, आपको नेक्स्ट लेवल बोर्ड के अंदर रजिस्टर होना पड़ता है, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, या आप विदाउट लिंक भी जाके रजिस्टर कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। दूसरी बात यह आती है, वहां से आपको जो लेकर आना है वो है वेबहुक यूआरएल। वो कैसे लाया जाता है, पहले मैं आपको नेक्स्ट लेवल बोर्ड पे ले जाता हूँ। यहाँ पर आ जाने के बाद आप राइट साइड में देखो, यहाँ पे आपको दिखाई देगा चार्ट इंक वेबहुक यूआरएल, क्योंकि हमारा जो बोट है ना वो दो चीजों से काम करता है। पहला है tradingview के ऊपर, दूसरा है चार्ट इंक के ऊपर। चार्ट इंक के ऊपर मैंने प्लेलिस्ट बनाई है और वहां पे जाके आप सीख सकते हो कैसे चार्ट इंक के थ्रू आप काम कर सकते हो। दूसरा है सीक्वेंस वेबहुक यूआरएल। हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको कॉपी पे क्लिक करेंगे। कॉपी पे क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होने वाला है, हम जाएंगे अपने tradingview के ऊपर और इसको कनेक्ट करेंगे अपने नेक्स्ट लेवल बोर्ड के साथ। इसके लिए हमें क्या करना क्या है, ध्यान से समझो। हम राइट क्लिक करेंगे किसी भी कैंडल पे, यहाँ पे हम जाएंगे ऐड अलर्ट पे। ऐड अलर्ट पे जाने के बाद में हमें यहाँ पे कुछ चीज दिखाई देगी और उसके अंदर आपको यहाँ पे ना अलर्ट एक्शंस के अंदर आपको क्या करना है, वेबहुक पे ओके करना है और यहाँ पे जो हम कॉपी करके लाए हैं उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। और ये ऊपर जो है ना शॉप पॉपअप, इसको हटा देना है क्योंकि काफी ज्यादा इरिटेटिंग हो जाता है जब आप ट्रेड कर रहे होते हो, बार बार वहां पे नोटिफिकेशन आते हैं। I think ये अच्छा नहीं लगता। तो मैंने क्या किया, मैंने इसको क्रिएट किया। अब देखो ये जो क्रिएट किया है ना ये अलर्ट, ये अलर्ट आपको यहाँ पे अलर्ट सेगमेंट में दिखाई देगा।
अब इसको तो हम कट कर देते हैं क्योंकि हमारा इसका तो कोई काम नहीं है। अब देखो आप, अब अगर आप दोबारा कोई अलर्ट क्रिएट करते हो, जैसे कि आप राइट क्लिक करके भी बना सकते हो, यहाँ पे ऊपर की तरफ अलर्ट है, इसको करके भी विंडो ओपन कर सकते हो, एंड यहाँ पे अलर्ट जो दिख रहा है ना ऊपर, यहाँ पे भी आप क्रिएट कर सकते हो क्लिक करते ही। अब मान लीजिए मैं कोई अलर्ट बनाता हूँ और अलर्ट बनाने के बाद में असली चीज क्या होने वाली है, जो यहाँ पे आप कोड डालोगे ना वो आपका असली काम करेगा। जो भी आप कोड डालोगे लाइक बाय या फिर सेल का, वही चीज वहाँ पे होने वाली है आपके डीमेट अकाउंट के अंदर। यहाँ से सिग्नल जाएगा हमारे नेक्स्ट लेवल बोर्ड पे, और नेक्स्ट लेवल बोर्ड पे जाने के बाद में जो मैसेज बॉक्स के अंदर जो कोड होंगे ना, नेक्स्ट लेवल बोर्ड उसको रीड करेगा कि ये क्या कोड सेंड किए हैं tradingview ने। और जैसे ही वो कोड काम करेंगे, लाइक वो कोड सही है और आपने किया है, तो जो भी कोड है वो पर्टिकुलर स्क्रिप्ट पे रन होना स्टार्ट कर देंगे। तो ये हमारा पूरा सेटअप है जो कि बहुत ही ईजी, बहुत ही आसान तरीके से आप इसको समझ सकते हो। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे कोड क्रिएट कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पे डाल दिया रिलायंस, तो मैं रिलायंस का यहाँ पे लिख देता हूँ, एंड रिलायंस का लिखने के बाद में इसको मैं इसको सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद में क्रिएट किया, तो अब क्या होगा, हमने यहाँ पे कोड क्रिएट कर दिया है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे ऑटोमेशन ट्रेडिंग कर सकते हो। ध्यान रखो ये केवल एक ओवरव्यू था tradingview के बारे में। tradingview में अगर आप इतनी चीजें सीख जाते हो ना तो डिसेंट अमाउंट होती है। अब आपको एक अच्छी बात और बताता हूँ, अब हमारा सिस्टम जो है अपडेट होने वाला है। कैसे? अब आपको जो हमारा नेक्स्ट लेवल बोर्ड है ना, इसके ऊपर आके सुबह सुबह लॉगिन नहीं करना है, आपको सुबह सुबह आके यहाँ पे एपीआई एक्टिवेट नहीं करनी है। आपसे परमिशन मांगी जाएगी, हमारा सिस्टम ऑटोमेटिकली आपकी एपीआई एक्टिवेट कर देगा। अब आप मान लीजिए ऑफिस जाना है आपको सुबह, आप रात के समय आते हो, आपने देखा देखो भाई रिलायंस के अंदर मैं बाय साइड पर काम करना चाहता हूँ, लाइक कोई भी एक इंडिकेटर ऑन कर लेता हूँ, जैसे कि मान लीजिए हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज को ऑन कर लेता हूँ। मैं कहता हूं कि भाई देखो हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज के ऊपर अगर कैंडल जाती है, मैं पहले इसको कट कर देता हूं, ये लीजिए। अभी यहाँ पे अगर ये हंड्रेड डेज के ऊपर जाती है तो मेरे थाउजेंड शेयर्स बाय करो। तो इसके लिए मुझे क्या कोड बनाना होगा वो समझिए। मैं क्या करूंगा, राइट क्लिक करूंगा, और ये काम कब करना है आपको, मार्केट शुरू होने से पहले, मतलब अगर कल मार्केट शुरू हो रही है तो आप आज रात को ही इसको बनाकर रख सकते हो। आप रात को ही तैयार करके रख दो, आपका ट्रेड चलता रहेगा, आपसे वो पूछेगा भी नहीं, ठीक है। सो कैसे काम करना है, आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद ऐड अलर्ट पे जाना है। आपको यहाँ पे कंडीशन डालनी है कि कंडीशन में क्या है, कैंडल विद अलर्ट। अगर आपने कैंडल विद अलर्ट इंडिकेटर की वीडियो नहीं देखी है, आई बटन में देखो, क्योंकि ये इंडिकेटर हमने थर्टी थाउजेंड रुपीज तक में सेल किया है, जो कि अभी हम सभी को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि घर की मुर्गी दाल बराबर होती है ना, वही चीज इस इंडिकेटर के साथ होता है। जब हम कहते हैं क्लाइंट को ये चीज सीखो तब वो सीखना नहीं चाहता, बट जब पेमेंट लेकर उसको कहते हैं अब ये चीज सीखो तो वो कहता है ये तो फ्री ऑफ कॉस्ट मिल ही रही थी ना। तो कॉमन सी बात है दोस्तों, आपको ये फ्री मिल रही है तो इसका यूज जरूर करो। अगर आप इस इंडिकेटर का यूज करना सीख जाते हो तो यकीन मानो आपकी ट्रेडिंग स्किल्स के अंदर अगर आप 50% प्रॉफिटेबल हो तो आप 70% प्रॉफिटेबल काउंट कहलाओगे इस इंडिकेटर का यूज हो जाने के बाद। मैं फिर कहता हूं ये पेड इंडिकेटर है, आपको केवल फ्री में दिया जा रहा है क्योंकि आप हमारे बोर्ड के सब्सक्राइबर हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कैंडल विद अलर्ट का ओपनिंग, इसका मतलब क्या है कि कैंडल का ओपनिंग जो है इस 100 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर हो। यहाँ पे मैं डाल दूंगा क्रॉसिंग अप। क्या डालना है क्रॉसिंग अप में, 100 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर जाए।
ऑप्शंस में वन वंस पर बार डाल देता हूँ कि जैसे ही खुले तुरंत मेरे शेयर्स बाय कर लो। इतना काम किया, काम करने के बाद यहाँ पे हम डाल देंगे बाय कोड, क्योंकि हम बाय का कोड बनाया हमने है। अब क्या है, अब असली गेम जो प्ले होगा ना दोस्तों, वो होगा इसके साथ में कि आपने यहाँ पे जो ट्रेडिंग के लिए जो मैसेज डाला है, मैसेज में आपको क्या डालना है, बाय का कोड डालना है कि 500 शेयर्स या 1000 शेयर्स बाय हो जाएं। अब ये कोड कैसे बनेगा वो मैं वीडियोस में आपको आने वाली वीडियो में समझाने वाला हूं, उसकी चिंता मत कीजिए, वो आप पूरी तरह समझ जाओगे। अब मैं इसको क्या करता हूँ, क्रिएट कर देता हूँ। आप यहाँ पे कुछ भी डाल सकते थे, आप कह सकते थे कि जैसे ही खुले 500 शेयर्स बाय कर लो और टू रुपीज का टारगेट मिलते ही ट्रेड बंद कर दो, या फिर आप कह सकते थे टारगेट नहीं मिलता और अगर ये वापस 200 सॉरी 100 डेज के नीचे आता है तो मेरी ट्रेड भी बंद कर दो और ऊपर जो मैंने एक लिमिट ऑर्डर लगाया था एग्जिट करने का वो भी बंद कर दो। तो दोस्तों आप सब चीजें कर सकते हो, डिपेंड करता है कि आप कितना दिमाग दौड़ा सकते हो, मतलब स्ट्रेटेजीज कितनी बना सकते हो। शेयर मार्केट में सब लोग जानते हैं कि दो ही चीजें की जाती है, या तो बाय बाय किया जाता है या सेल किया जाता है। अब असली गेम ये है कि बाय और सेल किया कब जाता है। गेम ये नहीं है कि बाय सेल कैसे किया जाता है, वो तो आप कैसे भी सीख सकते हो। असली गेम बस यही है कि कहां पे कब और किस समय पे बाय या सेल किया जाता है। तो I wish कि आप ये चीजें समझ गए होंगे, ठीक है। एंड थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देता हूं, जैसे कि आप देखो यहाँ पे ना बहुत सारी चीजें इन्वॉल्व होती हैं, जैसे न्यूज, रिलायंस के बारे में कौन कौन सी न्यूज आई हुई हैं, किस डेट को आई हुई हैं, क्योंकि न्यूज का इंपैक्ट पड़ता है शेयर्स के ऊपर। प्लस यहाँ पे बहुत सारी चीजें लाइक डाटा क्या क्या है, डाटा विंडो आपको यहाँ पे मिल जाती है, क्या क्या इसके अंदर मूविंग एवरेज, क्या किसकी वैल्यू, क्या चीजें आ रही हैं। प्लस यहाँ पे काफी सारी लिस्ट मिल जाती है कि किस exchange पे क्या काम होना है। प्लस आइडियाज अगर आप चाहते हो फ्री ऑफ कॉस्ट कोई आइडिया थे तो आप यहाँ पे पेस्ट भी कर सकते हो, ये आगे की चीजें होती हैं। आप दूसरी कम्युनिटी के साथ में बातें भी कर सकते हो, दूसरी चैट भी कर सकते हो, जो लोग यहाँ पे tradingview पे different different like forex trading हो गई, क्रिप्टो करेंसी हो गई, या किसी पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में बातें कर रहे हैं। आप देख सकते हो जस्ट now अभी अभी कोई यहाँ पे कुछ चीजें लिख रहा है, ठीक है। सो ये सारी चीजें आप कर सकते हो। प्लस आपको जो भी इंडिकेटर की एक्सेस मिलती है उसके नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं कि कब आपको इंडिकेटर्स की यहाँ पे आपको परमिशन दी गई है। सो I think ये सारी चीजें tradingview के बारे में जो भी कुछ बताने का था मैंने आपको बता दिया है। फाइनल चीज ये याद रखो कि आपको जाते जाते ना ये यहाँ पे save all charts for all symbols and जो भी चीजें यहाँ पे सेटअप की है उसको सेव करो। अब क्या है, अगर मैं इसको कट कर देता हूं और दोबारा से इसको ओपन करता हूं तो ठीक यहीं से ही मैं यहाँ पे अपने चार्ट्स को अगेन कंटिन्यू कर सकता हूं। ठीक, अब बात करें यहाँ पे देखो लेफ्ट साइड में आपको कुछ चीजें दिखाई देंगी। I think इनका यूज करना कैसे होता है ये सिखाना तो बच्चों वाली बात हो जाएगी, आप खुद ट्राई कर करके देख सकते हो। जो इंपॉर्टेंट चीज थी वो मैंने सब चीज आपको बताई है। उसके बाद नीचे की तरफ आ जाते हैं, यहाँ पर देखो नीचे, यहाँ पे ना आपको कुछ स्टॉक के स्कैनर्स दिखाई देंगे कि आप किस में स्कैन करना चाहते हो। आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके स्कैनर्स आपके सामने ओपन हो जाते हैं। प्लस उसके बाद बात करें यहाँ पे कुछ नोट्स क्रिएट कर सकते हो आप अपने लिए कि भाई मैंने ये चीज मुझे करनी है इस पर्टिकुलर डेट पर, या फिर आपके पास कोई कोड है। कोड मतलब जैसे मैं दिखाता हूं आपको, मैं यहाँ पे जाता हूं, मैं किसी भी चीज का ना कोई कोड लेके आता हूं। देखो जैसे कि यहाँ पे कोई इंडिकेटर है, मैं उसको लेता हूं और इसका कोई कोड होगा तो मैं कोड क्रिएट करता हूं। देखो ये जैसे मान लो इसका कोड है, यहाँ सोर्स कोड में गया मैंने देखा कि मेरे पास एक ऑलरेडी बना बनाया कोड है तो मैंने इसको कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद ध्यान रखो, अब आपको करना क्या है, अगर आप चाहते हो कि भाई मैं नया इंडिकेटर लाया हूँ, कहीं से कोड लाया हूँ, तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे पाइन एडिटर में आना है और यहाँ पे आके उसको पेस्ट कर देना है और पेस्ट करके ऐड टू चार्ट कर देना है, तो जो कोड होगा वो रन होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये चीज बहुत ध्यान रखना, इससे आप सीख जाओगे कैसे काम करना है। प्लस अगर आपके पास कोई स्ट्रैटेजी है, जैसे कि मेरे पास अभी एक स्ट्रैटेजी है जिसपे हम लोग काम कर रहे हैं, जिसपे अगर प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी है, अगर सामने निकल जाती है तो आप खुद समझ सकते हैं कि कितना प्रॉफिट बनता है। मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ। इस स्ट्रैटेजी में हमने क्या किया हुआ है, बेसिकली इसमें हमने टारगेट जो है वन पॉइंट का लिया है, स्टॉप लॉस फोर पॉइंट का लिया है, और हम यहाँ पे थाउजेंड शेयर्स के साथ अगर काम करते हैं तो क्या इसमें प्रॉफिट लॉस आ सकते हैं, वो चीज मैं आपको दिखाता हूँ। प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी 98% है फाइव मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर, और जितना छोटा टाइम फ्रेम होता रहता है उतनी प्रोबेबिलिटी कम होती रहती है, ठीक है। और ये डिसेंट अमाउंट है। इसके अंदर अभी थोड़ा सा इशू ये है कि इसमें कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। प्रॉब्लम्स मतलब कि लिमिट ऑर्डर नहीं लगा पा रहे हैं हम स्ट्रेटेजी के अंदर। जैसे ही वो चीज़ आ जाती है मैं आपको यूट्यूब पे इसको दिखा दूंगा कि कैसे इसको काम करना है। तो इस तरीके से आप अपनी स्ट्रेटेजी बना सकते हो, बैक टेस्ट देख सकते हो, नंबर ऑफ ट्रेड्स देख सकते हो, कहाँ पे कितनी ट्रेड्स हुई हैं, कितने शेयर्स कहाँ पे बाय हुए हैं, सब कुछ पीछे तक का डाटा देख सकते हो, ठीक है। ये ये भी दिखा देगा कि आज आपने कितना प्रॉफिट अर्न किया है, कॉमन सी बात है। और ये चीज अगर आप करना सीख जाते हो, मान लीजिए आपके पास में ये स्ट्रेटेजी है, तो आप क्या करोगे, आपको केवल स्ट्रेटेजी रन करनी है और आराम से अपने ऑफिस चला जाना है, जहां पे आप जाना चाहते हो जा सकते हो। आप अपनी दूसरी ट्रेड्स कर सकते हो, दूसरी स्ट्रेटेजीज क्रिएट कर सकते हो और आपके नाम पे सिस्टम काम करता रहेगा। तो I think इससे बेस्ट चीज और कुछ नहीं होने वाली। मैं इसको दूसरी चीजों पे लगा के दिखा देता हूँ। आप कहेंगे ये तो रिलायंस है, छोटा सा शेयर्स है, बेसिकली एसबीआई पे देख लेते हैं एक बार। तो इसका ओवरऑल जो है वो 91% यहाँ पे दिखा रहा है, 206 ट्रेड्स आई हैं। प्रॉफिट फैक्टर अगर 2 से अबव आता है किसी भी स्ट्रेटेजी का, तो दोस्तों वो स्ट्रेटेजी हम लोग प्रॉफिटेबल स्ट्रेटेजी में काउंट करते हैं, ठीक है। सो ये चीज जरूरी हो जाती है। बाकी मैं औरों में दिखा देता हूँ, पावर ग्रिड के अंदर क्या इसके स्ट्रेटेजी के रिजल्ट्स आपके सामने आते हैं। बेसिकली इसके अंदर हमारे रिजल्ट 76% है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट फ्लक्चुएट करता रहता है क्योंकि हमें स्ट्रेटेजी के अंदर कुछ मॉडिफिकेशन भी करने होते हैं। उन मॉडिफिकेशन को अगर आप सीख जाते हो तो प्रॉफिटेबल स्ट्रेटेजीज रन की जा सकती हैं। तो इसी के साथ में मैं वीडियो बंद करता हूँ। I wish कि आपको वीडियो समझ में आया होगा क्या चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की हैं। और ये जो सीरीज है इसके अंदर हम लोग पूरी चीज़ें एक्सप्लेन कर रहे हैं कि किस तरीके से आप घर बैठकर ऑटोमेशन ट्रेडिंग लर्न कर सकते हो किसी को कोई फीस दिए बिना, ठीक है। कॉमन सी बात आती है, हमारे पास क्लाइंट जो आते हैं ना, अभी क्लाइंट्स बेस इतना हो चुका है कि क्लाइंट्स आते हैं वो कहते हैं मुझे आके समझाओ, बट हम लोग नहीं समझा पा रहे हैं, आप समझ रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम हमारे सामने क्रिएट हो रही है। तो हमारा मानना यह है कि वीडियोस इतनी बेस्ट बना दी जाएं क्वालिटीज में कि क्लाइंट को कोई भी इशू जनरेट ही ना हो, कोई क्वेश्चन नहीं होगा तो सीधी सी बात है उसको जवाब जब मिल जाएगा तो वो हमको परेशान भी नहीं करेगा। अभी की कंडीशन ये है कि क्लाइंट दस दस क्लाइंट दिन के अंदर मैसेज कर रहे हैं कि हमारे सेटअप पर आकर हम लोगों को ये चीज बताओ, अब क्या है, वीडियो रेडी हो तो हम उनको दे पाते हैं। तो इस कारण आपके साथ में ही काम किया जा रहा है। I wish कि आपको पता लगा होगा कि tradingview को कैसे यूज करना है, कैसे आप इसका बेसिक सेटअप कंप्लीट कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर सकते हो, कमेंट है तो कोई क्वेश्चन पूछ सकते हो मुझसे, मैं आपका जवाब जरूर दूंगा।
और अपने फ्रेंड्स के साथ प्लीज़ वीडियो शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।